हेलो बच्चों, मैं शांक आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel Shashank study circle में। तो आज हम फिर से प्रेजेंट है क्लास टेन के मैथ्स की एक और वीडियो के साथ, जिसमें कि आज हम एक्सरसाइज Ex-5.4 का क्वेश्चन नंबर 43 से 48 तक के सभी प्रश्नों के सोल्यूशन हम लोग इस वीडियो में करेंगे। और ये इस चैप्टर का लास्ट वीडियो है, क्योंकि इसके बाद ये जो चैप्टर है आपका खत्म हो जाएगा। इसके बाद हम लोग जो नेक्स्ट चैप्टर आपका जो त्रिभुज है उसमें हम लोग चलेंगे। तो चलिए, क्वेश्चन नंबर 43 कहता है कि यदि किसी समांतर श्रेणी का पीमा पद x है तथा क्यूमा पद y है तो दर्शाएं कि p प्लस क्यू पदों का जो योग है वो p प्लस क्यू बटा two into x plus y plus x minus y by p minus q है। ठीक है, तो प्रश्न काफ़ी इजी है, इसको आप बना सकते हैं। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर 43 का आंसर हम लोग लिखते हैं। सबसे पहले लिखेंगे कि माना एपी का जो प्रथम पद है वो ए है, माना एपी का जो प्रथम पद ए है तथा जो सार्व अंतर है वो डी है। क्या है? सार्व जो अंतर है वो डी है। थोड़ा सा डिटेल से समझिएगा क्योंकि बहुत बड़ा प्रश्न है। तो कहता है कि जो ए पीमा पद है उसका वैल्यू एक्स है और क्यूमा जो पद है उसका जो वैल्यू है वो वाई है। तो आपको जो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है कि जो आपका p प्लस क्यू बटा two into x plus y plus x minus y बटा p माइनस क्यू है। ठीक है, ये क्या है? ये जो आपका p प्लस क्यू पदों का योग दिया हुआ है। ठीक है, तो चलिए, तो प्रश्न के हिसाब से क्या है कि हम लोग इसको बनाना शुरू करेंगे, क्योंकि सिद्ध करना है तो सबसे पहले हमको क्या प्रमाण देना पड़ेगा। चलिए, तो प्रश्न के हिसाब से सबसे पहले देखें तो ए पीमा पद दिया है x, तो ए पीमा पद मतलब a plus p minus one into d बराबर एक्स, ये हो हम मान सकते हैं समीकरण एक, क्योंकि यहाँ n का वैल्यू जो है वो p दिया। उसी प्रकार ए क्यूमा पद जिसका मान y दिया है मतलब a plus q minus one into d बराबर y, ये हो गया समीकरण दो। ठीक है, तो हम क्या करते हैं कि समीकरण एक घटाव दो कर देते हैं। ठीक है, समीकरण एक घटाव दो कर देते हैं। चलिए घटाते हैं यहीं पर तो माइनस, ये भी माइनस, ये भी माइनस थी, ये तो ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ बच जाएगा p minus one into d minus q minus one into d बराबर एक्स माइनस वाई हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे भी घटा है। तो अब देखिए ध्यान से दीजिएगा, तो हो जाएगा p माइनस वन कॉमन लीजिए d, तो माइनस क्यू प्लस वन हो जाएगा, दोनों में से d कॉमन बराबर एक्स माइनस वाई, वन से वन ख़त्म, तो बच जाएगा यहाँ पर p minus q इंटू डी बराबर एक्स माइनस वाई, तो डी का वैल्यू आ गया एक्स माइनस वाई बटा पी माइनस क्यू। चलिए डी का वैल्यू आ गया है तो हमको डी का मान जो है हम समीकरण एक में रखकर ए का मान भी क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए लिखते हैं डी का जो मान है वो समीकरण एक में देने पर, डी का जो मान क्या करते हैं समीकरण एक में देने पर, ठीक है, समीकरण एक में देते हैं तो समीकरण एक क्या है जी हमारा a plus P minus one into D बराबर आपका है एक्स, ठीक है। समीकरण एक क्या है, समीकरण देखिए एक, एक यहाँ पे था, तो इसी की सहायता से हमने क्या किया, डी का जो वैल्यू है हमने पुट किया है तो हमको ए का मान निकल जाएगा। चलिए a plus P minus one, D का मान एक्स माइनस वाई बटा पी माइनस क्यू बराबर एक्स हो जाएगा, ठीक है जी। चलिए तो अब एक काम करते हैं, एक्स को या ए को इधर ही छोड़ दीजिए, सबों को उधर लेके चल जाइए, तो हो जाएगा आपका एक्स माइनस, ठीक है, या इसको ए को उधर ही लेके चल जाइए या किधर भी लेके आइए, तो यहाँ हो जाएगा एक्स माइनस, क्योंकि ये प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा p minus one into x minus y बटा पी माइनस क्यू, ठीक है जी, इतना हो जाएगा। तो ये हमारा निकल गया ए का वैल्यू, तो हमको पता ए का वैल्यू हो गया, एक्स का वैल्यू हो गया। तो अब क्या करते हैं कि हमको जो फाइंड करना है कि क्या फाइंड क्या करना है हमको कि एस पी प्लस क्यू पदों का योग हमको ज्ञात निकालना। तो इसका फॉर्मूला होता है एन बटा टू, तो एन तो यही है, चलिए ठीक है, इंटू टू ए, ठीक है, टू इंटू ए, ए का तो वैल्यू हम यही रखना पड़ेगा हमको, तो रख लेते हैं, into x minus P minus one into x minus y बटा पी माइनस क्यू, ठीक है, टू ए प्लस एन मतलब p plus q minus one into D, D का मान क्या आया था, डी का मान आया था एक्स माइनस वाई बटा पी माइनस क्यू, ठीक है जी। चलिए तो आगे की ओर देखते हैं। अब क्या है कि बारी बारी से जो ऊपर ऊपर का तो सारा काम खत्म है, अब हमको मेन जो फोकस है वो इसी चीज़ों पर करना है। चलिए तो हो जाएगा p plus Q बटा दो, यहाँ देखिए यहाँ हो जाएगा बाई बाई से गुना कीजिएगा तो हो जाएगा two x minus two into p minus one x minus y बटा p minus q plus p plus q minus one into x minus y बटा पी माइनस क्यू, ठीक है जी। चलिए तो देख लेते हैं और आगे हम क्या कर सकते हैं। सॉरी इसको तो यहीं पे मल्टीप्लाई कर चुके हैं ना, तो हो जाएगा p plus Q बटा दो। अब ध्यान दीजिए, या आप देखिए हम एक कंडीशन फॉलो करेंगे ताकि क्या है कि हमारा जो आंसर है वो काफ़ी अच्छे ढंग से आ जाए।
यहाँ लिखेंगे टू एक्स, यहाँ पर कर लीजिए प्लस, यहाँ प्लस करने के बाद क्या कीजिए, माइनस कॉमन ले लीजिए, तो माइनस टू, अब दो के साथ गुना कर देता है टू पी हो जाएगा, और यहाँ हो जाएगा प्लस टू, इस ब्रैकेट को भी तोड़ दीजिए तो हो जाएगा plus P plus Q minus one, ठीक है जी। अब इसके अंदर देखिए क्या हो जाएगा, इंटू एक्स माइनस वाई बटा पी माइनस क्यू, ठीक है। चलिए तो हो जाएगा पी प्लस क्यू बटा दो, यहाँ हो जाएगा क्या चीज़, चलिए तो यहाँ बच जाएगा टू एक्स प्लस, देखिए टू पी में से पी गया तो यहाँ हमारा बच जाएगा क्या, माइनस पी और हो जाएगा प्लस क्यू प्लस वन, ठीक है जी। अब इसके बाद यहाँ बच जाएगा एक्स माइनस वाई बटा पी माइनस क्यू, ठीक है। चलिए यहाँ हो जाएगा पी प्लस क्यू बटा दो, यहाँ हो जाएगा टू एक्स। अब देखिए इसको साथ बारी बारी से हमको गुना भी कर सकते हैं, या आप इसके पहले काम करते हैं टू एक्स प्लस, अब क्या कहते हैं यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे तो हो जाएगा पी माइनस क्यू, ठीक है जी। अब प्लस वन बाहर, अब इसके बाद एक्स माइनस वाई है, यहाँ पर पी माइनस क्यू है, ठीक है। इसलिए हम निकाले हैं क्योंकि देखिए पी माइनस क्यू से पी माइनस क्यू क्या हो जाए, ख़त्म हो जाए, ताकि हमको हल करने में क्या हो थोड़ी सी और आसानी हो जाती है। यहाँ हो जाएगा पी प्लस क्यू बटा दो, यहाँ हो जाएगा टू एक्स। यहाँ देखिए अब इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे तो कुछ नहीं बचा, यहाँ पे कुछ नहीं बचा तो पहले एक है ना, यहाँ पे कुछ नहीं तो एक तो बचा ही होगा। तो एक के साथ क्या है कि हमको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो एक के साथ मल्टीप्लाई भी कीजिएगा या नहीं भी कीजिएगा तो आपका सॉरी हाँ करना तो पड़ेगा ही, माइनस एक नहीं कुछ बचा तो वो तो है ना लगभग। चलिए तो इसकी जगह ये आ जाएगा plus x minus, sorry minus है ना, यहाँ पर तो पहले से माइनस है तो माइनस एक्स माइनस वाई, अब प्लस एक के जगह ये वाला लिख दीजिए तो एक्स माइनस वाई हो जाएगा जी हमारा। चलिए और हाँ बाहर तो हमारा ये बच ही जाता है ना लगभग। चलिए तो देख लेते हैं। हाँ सॉरी एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, ये जब इसके साथ गुना होगा तो ये चीज़ इसके साथ भी तो गुना होगा ना, तो यहाँ पर काटिएगा तो इसके साथ पहले ये गुना कर लीजिएगा, क्योंकि ये देखिए ये एक तरीका से समझिए कॉमन में है, तो कॉमन है तो इसके लिए भी था और इसके लिए भी है, तो इसके लिए था तो इससे ये ख़त्म, लेकिन इसके लिए ये भी तो पूरा है, तो आपको लिखना पड़ेगा पी माइनस क्यू भी लिखना पड़ेगा, ठीक है, इस बात का ख्याल रखिएगा, ठीक है। चलिए तो हो जाएगा पी प्लस क्यू बटा दो अब बटा टू एक्स और हो जाएगा ब्रैकेट तोड़िए तो minus x plus y plus x minus y बटा पी माइनस क्यू, ठीक है जी। आप चाहिए तो यहाँ पर क्या कीजिए, थोड़ा सा यहाँ से हटा के इसको इसके साथ भी एक बार लिख लीजिएगा गुना करके, एक बार एक के साथ इसको भी गुना कर लीजिएगा, ताकि आपको कंडीशन पता चले ये इसके साथ कटेगा और ये पूरा चीज़ इसके साथ क्या हो जाएगा, एक के साथ मल्टीप्लाई, हो जाएगा। अब देखिए क्या होगा, तो हो जाएगा p plus Q बटा दो, यहाँ हो जाएगा टू एक्स में से एक्स गया तो एक्स प्लस वाई, आप प्लस इसके लिए क्या है ब्रैकेट में ऊपर दिया हुआ था, इसको ब्रैकेट में रखने दीजिए, एक्स बटा वाई एक्स माइनस वाई बटा पी माइनस क्यू, ठीक है जी। और यही आपको लाना था किसका, sum of p plus Q बराबर पी प्लस क्यू बटा दो into x plus y plus x minus y बटा पी माइनस वाई, यही चीज़ हमको लाना था। तो इसको हमने क्या किया, प्रूव कर दिया, तो यही हमारा आंसर हो गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 43 का सॉल्यूशन। आई होप आपको जो वीडियो है वो अच्छा लगा होगा और वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें और इसकी पिछली वीडियो को सारे की वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। यदि आपको वहाँ लिंक ना मिल रही तो आप हमें ज़रूर व्हाट्सअप करें seven three six eight double nine six three eight one पर आपको जो है वीडियो की लिंक दे दी जाएगी। आपकी कोई सवाल है तो आप इस पर भेज सकते हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस को। तो क्वेश्चन नंबर चौवालीस में आपका कुल मिला के दो प्रश्न दिए गए हैं, जिसमें से पहले प्रश्न का उत्तर हम आपको बता देंगे, बाकी सेकेंड प्रश्न आप क्या है खुद भी बना सकते हैं। बस थोड़ी सी हिंट हम आपको दे देंगे, उसकी सहायता से क्या है आप इसका क्वेश्चन नंबर दो आप बना लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर वन कहता है चौवालीस का कि दो समानांतर श्रेणियों के इन पदों का योग है का अनुपात दिया गया है थ्री एन प्लस एट अनुपात सात अनुपात सात एन प्लस पंद्रह के अनुपात में है, तो उनके बारहवें पद का जो क्या करना है आपको अनुपात ज्ञात करना है। ठीक है, तो बहुत ही ईजी प्रश्न है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन हम लोग करते हैं। तो सबसे पहले इसका लिखेंगे कि माना एपी का, माना एपी का प्रथम पद, माना एपी का प्रथम पद तथा सार्व अंतर, तथा क्या है सार्व जो अंतर है वो क्रमशः, क्रमशः क्या क्या है, यानी दो एपी है तो एक के लिए ए डी तथा एक के लिए मान लेते हैं कैपिटल ए कैपिटल डी है। ठीक है, चलिए इतना हम लिख लिए। अब इसके बाद क्या है कि कुछ और चीज़ें हमको देखनी पड़ेगी जो प्रश्न में दिया गया है। तो एक के लिए हम स्मॉल एन ले लेते हैं, एक के लिए हम लोग कैपिटल एन ले लेते हैं। ठीक है, यानी कैपिटल एस ले लेते हैं। तो पहले का अनुपात दिया है three n plus eight and दूसरे का दिया है सात एन प्लस पंद्रह। ठीक है, चलिए तो इसके हिसाब से देखें तो हो जाएगा एन बटा two into two a plus n minus one into d हो जाएगा जी। और इसके लिए भी सेम वही होगा, एन बटा टू इंटू टू, लेकिन एक जगह capital N minus one D के जगह पर भी कैपिटल लेना पड़ेगा, बराबर थ्री एन प्लस एट बटा सेवन एन प्लस पंद्रह। देखिए एन बटा टू से एन बटा टू खत्म हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा आपका बच जाएगा क्या ये वाला। याद रखिए इस प्रश्न के लिए हम एन का मान तेईस लेंगे। कितना लेंगे, तेईस लेंगे, क्योंकि बारहवें पद दिया है। ठीक है, बारहवां पद दिया है तो हमको बारह प्राप्त करने के लिए एन का मान तेईस लिखना पड़ेगा। लेकिन इसी का क्वेश्चन नंबर चौवालीस का जो क्वेश्चन नंबर दो है उसमें आप एन का मान पैंतीस रखिएगा। कितना रखिएगा, पैंतीस रखिएगा। जब आप पैंतीस रखेंगे तो आपका जो है एन ए का मान अठारह आ ही जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखना है।
चलिए एन का मान यदि हम तेईस रखते हैं तो हो जाएगा टू ए प्लस, ठीक है ध्यान दीजिए, हो जाएगा टू ए प्लस एन का मान तेईस माइनस वन इंटू डी बराबर थ्री इंटू तेईस प्लस आठ बटा इधर भी बटा टू ए प्लस तेईस माइनस वन इंटू डी बराबर सात इंटू तेईस प्लस पंद्रह बराबर तो एक ही होगा ना। चलिए जी, तो हो जाएगा यहाँ पर टू ए प्लस बाईस डी, यहाँ हो जाएगा टू ए कैपिटल ए है प्लस बाईस डी बराबर उनहत्तर आठ सतहत्तर बटा एक सौ छिहत्तर, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं, तो दो अगर कॉमन निकालें तो हो जाएगा ए प्लस ग्यारह डी, नीचे हो जाएगा टू निकालने कॉमन ए प्लस ग्यारह डी बराबर, देखिए ग्यारह बार में काटेगा तो सात बटा सोलह आएगा, ग्यारह से दोनों कड़ी आता है और दो से दो खत्म, तो बच जाएगा देखिए ए प्लस ग्यारह डी मतलब ए बारहमा, ठीक है यहाँ लिख लेते हैं ए प्लस ग्यारह डी ए बारहमा का मान होता है, नीचे भी बारहमा का ही मान है, बराबर सात बटा सोलह, यही आपका आंसर हो गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर चौवालीस का एक, चौवालीस का दो आप बना लीजिएगा, जिसमें कि आपको सिर्फ एन का मान कितना रखना पड़ेगा, पैंतीस रखना पड़ेगा। बाकी जो अनुपात है अनुपात चेंज कीजिएगा, उसमें जो अनुपात दिया है आपको वही अनुपात रखना पड़ेगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर चौवालीस। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस को। और यदि आपसे क्वेश्चन चौवालीस का दो नहीं बनेगा तो आप हमें व्हाट्सअप जरूर करें, जो आपको नंबर स्टार्टिंग में दिया गया था। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस कहता है किसी समानांतर श्रेणी का प्रथम एन पदों का योग एस एन से निरूपित करते हैं और एस एन बराबर एन स्क्वायर पी और एस एम बराबर एम स्क्वायर पी है, तो सिद्ध करें कि एस पी बराबर पी क्यू। ठीक है, चलिए तो बहुत ईजी प्रश्न है, बनाइए इसको कि लिखते हैं माना ए पी का, माना जो ए पी का है जो प्रथम पद है वो ए है तथा जो सार्व जो अंतर है वो डी है। क्या है, सार्व अंतर डी है। यदि एस एन बराबर दिया है एन स्क्वायर पी और एस एम बराबर दिया है एम स्क्वायर पी दिया है, तो जो सिद्ध करना है उसको लिखें। तो सिद्ध करना है, ठीक है, सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है कि एस पी बराबर पी क्यू। ठीक है, चलिए तो प्रश्न के हिसाब से देखेंगे, हमको प्रमाण देना पड़ेगा, तो बारी बारी से हम प्रमाण देंगे। पहला एस एन बराबर एन स्क्वायर पी से देखते हैं, ठीक है, तो इसके हिसाब से देखें तो हो जाएगा एन बटा two into two A plus N minus one into D बराबर एन स्क्वायर पी। ठीक है जी, तो देखिए एक एन से आपका एन एक एन खत्म हो जाता है। ठीक है, तो two A plus N minus one into D, दो जाकर उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा टू एन पी बच जाएगा, ठीक है, इसको मान लेंगे समीकरण एक। ठीक है जी, पुनः देखते हैं हम एस एम बराबर एम स्क्वायर पी से, तो हो जाएगा यहाँ पर एम बटा two into two A plus M minus one into D बराबर M square P. M square से एक एम खत्म, दो जाके सिर्फ क्या हो जाएगा, उधर गुना हो जाएगा, बाकी सेम प्रश्न वही रहेगा। ठीक है, तो हो जाएगा two A plus M minus one into D बराबर टू एम पी, ये हो जाएगा समीकरण दो हो जाएगा हमारा। अब हम क्या करते हैं कि समीकरण एक तथा दो को घटा देते हैं, तो टू ए टू ए खत्म हो जाएगा, तो समीकरण एक घटाव दो से, ठीक है, तो हो जाएगा यहाँ पर two A plus N minus one into D बराबर टू एन पी, यहाँ है two A plus M minus one into D बराबर टू एम पी। चलिए घटाएंगे, माइनस माइनस माइनस, ये ख़त्म, यहाँ हो जाएगा M N minus one into D minus M minus one into D बराबर two N P minus two M P हो जाएगा। ठीक है जी, अब इन दोनों से डी कॉमन निकालेगा तो N minus one minus M plus one into D, इससे दो कॉमन लीजिए, टू पी कॉमन लीजिए तो बच जाएगा एन माइनस एम बच जाएगा, वन से वन ख़त्म, तो आपको क्या बच जाएगा जी यहाँ पे N minus M into D बराबर two P into N minus M, तो एन माइनस एम से एन माइनस एम ख़त्म, तो डी का मान आ गया टू पी। अब हम क्या करते हैं कि समीकरण एक में डी का मान देते हैं, या समीकरण दो में भी आप रख सकते हैं, आप कहीं भी रखिए मान सेम आएगा मान देने पर। ठीक है जी, समीकरण एक आपने ऊपर क्या लिखा था, two A plus N minus one into D बराबर टू एन पी है। चलिए तो रखते हैं two A plus N minus one into two P बराबर टू एन पी है जी। चलिए तो हो जाएगा टू ए प्लस, इसको गुना कीजिए तो two N P minus two P बराबर टू एन पी हो जाएगा, टू एन पी से टू एन पी खत्म, तो टू ए टू पी को उधर लेके चले जाइए, दो से दो खत्म, तो ए का मान पी आ गया, ए का मान निकल गया, डी का मान निकल गया। तो हमको जो कहता था कि एस पी का मान चेक कीजिए, तो हो जाएगा पी बटा टू इंटू टू ए, ए का मान हो जाएगा पी प्लस एन, एन का मान तो पी है, पी माइनस वन, डी का मान क्या है बउआ टू पी है। ठीक है जी, चलिए तो हो जाएगा पी बटा दो इंटू टू पी अब plus two P square minus two P. ठीक है, टू पी से टू पी खत्म, ठीक है जी, दो से दो खत्म, तो बच गया पी क्यू। तो हमको जो पूछता था कि क्या एस पी का मान इतना है, तो ये हमारा आंसर आ गया, हमने क्या इसको प्रूफ कर दिया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 45। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 46, 47 एवं 48 को। क्वेश्चन नंबर 46 कहता है कि प्रथम वर्ष में एक आदमी की जो आय है वो 3 लाख रुपए है, वह अपने अगले 19 वर्षों तक दस हज़ार रुपये प्रति वर्ष की दर से आय में वृद्धि करता है, यानी डी का जो मान है वो तीस, दस हज़ार है। तो कहता है तो उसके 20 वर्षों में प्राप्त कुल राशि क्या होगी, यानी याद करना है राशि। तो चलिए इसको हम बनाते हैं। तो चलिए प्रथम वर्ष की आय क्या है? प्रथम वर्ष की जो आय है, मतलब जिसको हम कह सकते हैं ए वन का मान जो है बउआ वो तीन लाख रुपए है। ठीक है, कितना है? तीन लाख रुपए है। उसके बाद दिया है कि अगले उन्नीस वर्षों तक, यानी जो डी का जो मान है जो है वो दस हज़ार दिया है। ठीक है, वे दिया है। उसके बाद कहता है कि एन का जो मान, एन का मान तो बीस वर्ष दिया है, यानी बीस वर्ष तक उसको क्या है देखना है। तो कुल धन राशि क्या हो जाएगी? तो कुल धन राशि क्या हो जाएगी? कुल धन राशि का जो मान है वो हमको क्या है यहाँ पे ध्यान देना है। तो कुल धन राशि क्या हो जाएगी वो, मतलब जिसको एस एन कह सकते हैं, तो वही हो जाएगा एन बटा two into two A plus N minus one into D. ठीक है जी, एन का मान बीस, बीस बटा दो है, टू इंटू ए का मान तीन लाख रुपए है, है ना, प्लस बीस माइनस वन, डी का मान दस हज़ार दिया है। ठीक है जी, आप देखिएगा प्रश्न में एक जगह आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा शायद मिस्टेक देखने को मिल सकता है। तो दस हो जाएगी जी, दस इंटू देखिए छः लाख रुपए हो गए और प्लस उन्नीस गुने दस एक सौ नब्बे पर तीन सौ, नहीं जी बिल्कुल सही है, हमको लगा शायद कहीं पर गलत हो जाएगा, लेकिन नहीं, तो दस इंटू सात लाख नब्बे हज़ार रुपये हो गए। तो दस से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो हो गया उनासी लाख रुपये हो गया। ठीक है, ये आपका टोटल धनराशि आ गया। तो यही आपका आंसर है। हमें लगा शायद कि पता नहीं कहीं पर शायद दस हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना के बराबर नहीं आएगा। चलिए, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर छियालीस। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस को। चलिए, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस कहता है कि एक आदमी अपने कर्ज की जो अदायगी है सौ रुपये के मासिक किस्त से शुरू करता है और वो मासिक किस्त में पाँच रुपये की वृद्धि करता जाता है, तो तीस किस्तों में वो कितनी किस्त दे चुकाएगा, मतलब कितना राशि देगा। तो प्रथम किस्त, जो प्रथम किस्त है जिसको कह सकते हैं कि आप ए वन, वो है आपका सौ रुपया। कितना है? सौ रुपया। ठीक है जी, सौ रुपया फिक्स है उसका। और उसके बाद सार्व अंतर जो हर बार बढ़ता जाता है, तो सार्व अंतर यानी जिसको कॉमन डिफरेंस या डी बोलते हैं, वो है पाँच रुपया। और एन का मान दिया है बउआ तीस किस्त में चुकाना है, तो टोटल धनराशि, तो कुल धनराशि कितना किस्त चुकाएगा यानी कितना राशि देगा, यानी एस एन बराबर एन बटा two into two A plus N minus one into D. ठीक है जी, एन मतलब तीस बटा दो इंटू टू इंटू ए का मान सौ प्लस एन का मान तीस, तीस माइनस एक इंटू पाँच। ठीक है, पंद्रह दूनी तीस, तो पंद्रह इंटू दो सौ प्लस उनतीस पच्चीस एक सौ पैंतालीस, तीस में से गया उनतीस, उनतीस में से उनतीस पच्चीस एक सौ पैंतालीस, तो पंद्रह गुने तीन सौ पैंतालीस, जिसका कि टोटल वैल्यू आ जाएगा पाँच हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये। यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का आंसर। आइए देखते हैं हमारा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस को।
चलिए इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है आपका, तो कहता है कि एक बहुभुज है, ठीक है, जिसके अंतः कोण जो है समांतर श्रेणी में है, जिसका न्यूनतम कोण 75 डिग्री है तथा सार्वंतर का जो कोण है वो 10 डिग्री है। बहुभुज की भुजाओं की संख्या क्या करनी है आपको, ज्ञात करनी है। तो चलिए, तो इसके हिसाब से देखें कि लिखते हैं कि माना बहुभुज में एन भुजा है, क्या है, माना बहुभुज में एन भुजा है, क्योंकि भुजा भी पता नहीं है, एन भुजा है, जिसका कि जो न्यूनतम कोण है यानी ए वन का जो मान है वो 75 डिग्री है और डी का मान 10 डिग्री है बउआ, ठीक है। तो योग हो जाएगा, तो योग कितना हो जाएगा, सभी कोण का योग लिख देते हैं, सभी कोणों का योग, सभी कोणों का योग जिसको कह सकते हैं एस एन बराबर हो जाएगा एन बटा two into two A plus N minus one into D. Two N, N का मान तुमको पता नहीं है तो एन बटा टू ही रहने देंगे, दो इंटू ए का मान पचहत्तर डिग्री है plus N minus one D का मान दस है। चलिए एन बटा टू इंटू डेढ़ सौ प्लस दस एन माइनस दस, ठीक है जी। तो एन बटा टू इंटू एक सौ चालीस प्लस दस एन हो जाएगा। चलिए तो इससे चाहें तो दस कॉमन निकाल लीजिए या पूर्ण गुना कर दिए तो एक सौ चालीस एन प्लस दस एन स्क्वायर बटा दो हो जाएगा, है ना जी। चलिए तो आप देख लेते हैं, या फिर नहीं भी करते तो कोई दिक्कत नहीं था, चलिए नहीं ही करते हैं, एन बटा टू रहने देते हैं, ठीक है। इससे क्या करते हैं, दस कॉमन निकाल लेंगे तो बच जाएगा चौदह प्लस एन, पाँच दूनी दस, तो हो जाएगा five N into N plus चौदह या चौदह प्लस एन इतना रहने देते हैं, ठीक है। देखिए क्यों किए आगे चल के आपको पता चल जाएगा। चलिए तो अब क्या कहेंगे, लिखेंगे बहुभुज के, बहुभुज के अंतः कोणों का योग, अंतः कोणों का जो योग होता है उसका फॉर्मूला होता है बउआ एन माइनस टू गुना एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है, फॉर्मूला है। अब अभी जस्ट इसका निकल के आया है मान five N into N plus चौदह, ठीक है जी, बराबर एन माइनस टू गुना एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है जी। देखिए छत्तीस पच्चीस एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा, ठीक है, तो हो जाएगा N N into N plus चौदह बराबर एन माइनस टू गुना छत्तीस डिग्री। चलिए तो हो जाएगा एन स्क्वायर प्लस चौदह एन और बराबर इधर हो जाएगा छत्तीस एन माइनस बहत्तर डिग्री, ठीक है जी। चलिए तो एन स्क्वायर इसको इधर ले आइए और सबको इधर ले आइए, प्लस चौदह एन माइनस छत्तीस एन प्लस बहत्तर डिग्री बराबर उधर कुछ नहीं बचा तो जीरो बचा, तो हो जाएगा एन स्क्वायर माइनस बाईस एन प्लस बहत्तर डिग्री बराबर जीरो। अब इसका गुणनखंड निकालिए तो फर्स्ट एंड लास्ट गुना कीजिए, बहत्तर आया, बीच वालों को ऐसा तोड़ो कि जोड़े घटाएं तो बाईस आए, गुना करें तो बहत्तर आए, तो एन स्क्वायर माइनस अठारह एन माइनस चार एन प्लस बहत्तर डिग्री बराबर जीरो, अठारह चौका बहत्तर, अठारह चार बाईस हो जाएगा, ठीक है। एन कॉमन लेंगे एन माइनस अठारह, चार कॉमन लेंगे एन माइनस अठारह बराबर जीरो।
यहाँ हो जाएगा एन माइनस चार, एन माइनस अठारह बराबर जीरो, जीरो के बराबर कीजिएगा तो एन का मान चार आएगा, एन बराबर अठारह आएगा। अब हमको दोनों में से चेक करना है कि कौन सी भुजा होगी, तो केस वन लेते हैं तो ए का मान अठारह लेंगे तो ए प्लस सत्रह डी आ जाएगा जी। ए का मान, ए का मान हमने ऊपर दिया हुआ था पचहत्तर डिग्री सत्रह गुने डी का मान, और डी का मान जस्ट हमने डी का मान निकाला था, डी का मान दस दिया हुआ है, ठीक है। तो पचहत्तर डिग्री प्लस एक सौ सत्तर डिग्री, इसका मान 245 डिग्री आता है, लेकिन हम जान रहे हैं कि इसका जो मान होगा वो 180 के बराबर होना चाहिए, लेकिन इसका मान क्या है 245 आ रहा है, तो इसीलिए n का मान 18 नहीं होगा, यानी जो आपके जो भुजा का मान है वो 18 नहीं हो सकता है, क्योंकि हम जानते हैं कि 180 डिग्री से ज़्यादा भुजा होना नहीं चाहिए, ठीक है। चलिए तो इसीलिए केस टू लेते हैं, केस टू लेके देखते हैं आता है कि नहीं। ए फोर बराबर हो जाएगा ए प्लस थ्री डी, तो हो जाएगा पचहत्तर डिग्री प्लस तीन गुने दस डिग्री, तो टोटल जोड़िएगा तो आ जाएगा एक सौ पाँच डिग्री, जो कि क्या है एक सौ अस्सी से क्या है छोटा है, इसीलिए कन्फर्म है कि एन का मान क्या होगा चार होगा, ठीक है जी। चलिए तो इस प्रकार क्या है कि आपका जो आंसर आ जाएगा एक सौ पाँच, ये सॉरी एन का मान ये चार डिग्री तो लिख सकते हैं। इसीलिए अंतः कोणों, अंतः कोण की भुजाओं, सॉरी अंतः कोण नहीं, आ, इसका है बहुभुज की भुजाओं की संख्या, क्या बहुभुज की भुजाओं की जो संख्या हो जाएगी वो एन बराबर चार होगी, ठीक है। ये हमारा आंसर हो गया। तो इस प्रकार क्या है कि हमने क्वेश्चन नंबर 43 से 48 तक के सभी प्रश्नों का उत्तर कर लिया। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, और वीडियो को उन तक शेयर करें जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है। और सारी पिछली वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। यदि आपकी कोई प्रश्न है तो ज़रूर व्हाट्सअप करें seven three six eight double nine six three eight one पे। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आपको जो जो भी प्रश्न होगा आप इस पर सेंड कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।